हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस नई वीडियो में, जिसमें आज मैं डिस्कस करने वाला हूं जो कल मैंने ये वीडियो अपलोड की थी कुमाऊं यूनिवर्सिटी की जो नोटिफिकेशन आई है पीएचडी एंट्रेंस टेस्ट को लेकर के, उससे कुछ आपके क्वेश्चंस हैं उनको मैं लूँगा इस वीडियो में और उनको बताने का मैं आपको प्रयास करूंगा। ठीक है, सबसे पहला जो क्वेश्चन है कि ये जो यूनिवर्सिटी है कुमाऊं यूनिवर्सिटी, वो सेंट्रल यूनिवर्सिटी है या फिर स्टेट यूनिवर्सिटी है? तो ये बिल्कुल से एक स्टेट यूनिवर्सिटी है और लेकिन एक ये बहुत बेहतरीन यूनिवर्सिटी है। आप देख सकते हैं यहाँ पर a credit grade A A grade मिला हुआ है इसे बाय नैक। ठीक है, जो नैक है, जो नेशनल क्रेडिटेशन काउंसिल है, किसी भी यूनिवर्सिटी को वो ग्रेड देते हैं ए बी, ठीक है, तो ए ग्रेड मिला हुआ है, यानी कि एक बहुत ही बेहतरीन यूनिवर्सिटी है। और इसके आ, क्या है, स्टेट यूनिवर्सिटी है, सेंट्रल यूनिवर्सिटी नहीं, एक स्टेट यूनिवर्सिटी है। और अगर हम बाकी इसमें बाकी चीज़ों की बात करेंगे अभी डिटेल में, और तो इससे पहले हम चलते हैं उस फॉर्म पर। ठीक है, ये पेज लोड हो रहा है, तो जैसे ही ये पेज लोड हो जाता है, जब मैं इस वेबसाइट के इस पेज पे आता हूँ, ठीक है, तो यहाँ पे जब प्रोसीजर लिखा हुआ है जो addmision का, तो उस addmision के प्रोसेस में थ्रू रिसर्च डिग्री का जो एंट्रेंस टेस्ट सुना है वो, उसमें तो शायद आपको कोई कंफ्यूजन नहीं है, बस आपको एंट्रेंस टेस्ट देना है और पास हुए तो फिर इंटरव्यू। ठीक है, जो डायरेक्ट addmision लेना है, उस डायरेक्ट addmision में आप क्या केवल जेआरएफ वालों को addmision मिलेगा या फिर NET वालों को, या फिर एक क्वेश्चन आया था कि अगर आपने गेट का एग्ज़ाम क्वालिफाई किया है तो क्या आप एग्जेम्प्टेड है या नहीं है। तो यहाँ पे देखेंगे आप डायरेक्ट addmision में आप देखेंगे जब एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में, तो यहाँ पे लिखा हुआ है a candidate who has qualified UGC CSIR JRF और equivalent national test shall be considered for direct admission to the PhD program without appearing in research degree entrance test. यानी कि जो लोग कैंडिडेट, जो भी कैंडिडेट उन्होंने सीएसआईआर या फिर यूजीसी जेआरएफ क्वालिफाई किया या फिर इक्विवेलेंट नेशनल टेस्ट, यानी कि अगर इसके इक्विवेलेंट, इसके बराबरी का कोई भी टेस्ट निकाला है, उनमें उसमें गेट भी शामिल हो जाता है। गेट के अलावा अगर कोई भी ऐसा नेशनल नेशनल लेवल का टेस्ट है तो वो लोग एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में बिलोंग करते हैं। ठीक है, उनको कोई भी एंट्रेंस टेस्ट नहीं देना होगा। लेकिन यहाँ पे क्वेश्चन अभी ये बचता है कि क्या केवल NET वालों को भी एग्जेम्प्टेड में रखा जाएगा या फिर केवल जेआरएफ वालों को। ठीक है, और इसके इक्विवेलेंट वाला तो क्वेश्चन यहाँ पे आई थिंक हो गया है कि जो जेआरएफ के इक्विवेलेंट वाले हैं उनका एंट्रेंस टेस्ट यहाँ पे नहीं होना है, उनको केवल इंटरव्यू देना है, लेकिन फॉर्म सभी को भरना है। फॉर्म भरने के बाद फिर एक मेरिट लगेगी जिसमें आपको इंटरव्यू के लिए बुलाया जाना होगा। ठीक है, तो इसके बाद हम चलते हैं अब <clears throat> नीचे। इस अप्लाई जब हम ऑनलाइन पे करेंगे तो उसमें हमें बाकी और भी डिटेल पता लगेगी कि क्या कैसे होना है। यहाँ पर मैं इसको फटाफट से ऐसे ही भर देता हूँ ताकि मैं फटाफट से उस वेबसाइट के जो पेज है उस पर पहुँच पाऊँ फटाफट, जहाँ पे बाकी डिटेलिंग लिखी हुई है। ठीक है, तो यहाँ पे मैंने लिख दिया है, ऐसे ही रैंडमली मैं नंबर भर दे रहा हूँ इसमें।
और यहाँ पे मैं अपना ईमेल एड्रेस वगैरह डाल देता हूँ, ठीक है। तो यहाँ सबमिट पे मैं इसे जब क्लिक करूँगा तो ये एक नया पेज खुल के आएगा मेरे सामने, ठीक है। मोबाइल नंबर क्या कह रहा है, ये दस कैरेक्टर का होना, seven nine eight triple eight, ठीक है। तो हम इसे जब फॉर्म को फिल करेंगे, एंटर सबमिट करेंगे तो इसमें एक और पेज खुल के आएगा हमारे सामने। ये नहीं खुल के आ रहा है क्योंकि ईमेल एड्रेस ये मांग रहा है ठीक से, ठीक है। हमने यहाँ पे इसे ईमेल एड्रेस दे दिया है। तो ये नया पेज जब खुलता है हमारे सामने, ये नया पेज खुल के आया है जिसमें बाकी जो बेसिक डिटेल है वो भरनी होंगी आपको। एग्जामिनेशन का सेंटर क्या है, सेंटर आपको जैसे कि चार सेंटर दिए हुए हैं, S S G, Almora, D S B campus, Nainital, Haldwani और पिथौरागढ़ में, ठीक है। इसके बाद ये बेसिक चीज़ें हैं, मैरिटल स्टेटस, नेशनलिटी और डोमिसाइल उत्तराखंड है या नहीं है, कैटेगरी क्या है आपकी, डिपेंडेंट फॉर फ्रीडम फाइटर रह चुके हैं या फिर फिजिकली हैंडीकैप्ड, जेंडर और बाकी इकोनॉमिक वीकर सेक्शन से आप हैं या नहीं है, ठीक है। सारी चीज़ें आपको यहाँ पे भरनी है, बेसिक चीज़ें हैं। और इसके बाद आप देख रहे हैं यहाँ पे लिखा हुआ है whether research degree entrance test is exempted, exempted आप हैं या नहीं है, ठीक है। यस है तो आप इसको यस करेंगे तो दो चीज़ें और खुल के आ जाएंगी आपके सामने। आ, आपने क्या कुमाऊं यूनिवर्सिटी में एक साल के लिए पढ़ा है, यस या नहीं, जो परमानेंट टीचर है, ठीक है। और इसके आप ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर में हैं या नहीं, ठीक है। अगर आप हैं तो इसको आप यस करेंगे, ठीक है। यानी कि अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन के फाइनल ईयर में हैं, ठीक है, और आपका अगर अभी रिजल्ट वेटिंग में है तो आप इस टेस्ट को भर सकते हैं बिल्कुल। लेकिन आप इतना कंफर्म कर लें कि जब आप अपना addmision, अपना वो फॉर्म भरेंगे तो प्लीज़ यूनिवर्सिटी से कांटेक्ट करके इतना पता कर लें कि आपको कितना टाइम मिलेगा कि आप अपना रिजल्ट सबमिट कर सकते हैं। लेकिन अगर आपका अभी भी, मैं ये कहूँगा आपका अभी वेटिंग में है रिजल्ट तो आप प्लीज़ इसे भरें, लेकिन यूनिवर्सिटी से अपना कांटेक्ट करके पता करें कि कितना टाइम आपको मिलेगा, ठीक है। और यहाँ पे जब हम देखेंगे नीचे आकर के तो यहाँ पे लिखा हुआ है जो आपकी क्वालिफिकेशन ऑफ एग्जाम है, तो यहाँ पे high school, intermediate, graduation, post graduation, M Phil, J R F, ठीक है। तो जब हम जे आर एफ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे केवल जे आर एफ ही है, नेट वालों को यहाँ पे चांस नहीं दिया जाएगा। मतलब इसका यह है कि जे आर एफ वाले जो भी लोग हैं उनको ही केवल एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में रखा जाएगा, ना केवल जो नेट वाले हैं उनको जो एग्जेम्प्टेड कैटेगरी में नहीं रखा जाएगा, ठीक है। तो आप इतना समझ लें कि अगर आपका जे आर एफ है तो आपको एंट्रेंस टेस्ट नहीं देना होगा, अगर आपको केवल नेट है तो एंट्रेंस टेस्ट देना होगा यहाँ पर, ठीक है, क्योंकि यहाँ पे एक ही चीज़ है जे आर एफ, नेट का ऑप्शन यहाँ पे है ही नहीं, ठीक है। तो ये चीज़ है यहाँ पे। I hope कि आपके सारे जो क्वेश्चन है वो क्लियर हो चुके होंगे, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।